नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का टू The Point channel में स्वागत है। दोस्तों, आज के इस क्लास में यूपी पुलिस एग्जाम के लिए सामान्य ज्ञान विषय के अंतर्गत राष्ट्रीय तथा अंतर्राष्ट्रीय संगठन से संबंधित टॉप 25 मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्नों को देखेंगे। सबसे पहले थ्योरी सेक्शन को डिस्कस करेंगे, फिर उसी संबंधित ऑब्जेक्टिव प्रश्न को सॉल्व करेंगे। देखिए दोस्तों, यूपी पुलिस एग्जाम के सिलेबस में सामान्य ज्ञान विषय के अंतर्गत राष्ट्रीय तथा अंतर्राष्ट्रीय संगठन दिया गया है और यहाँ से यूपी पुलिस एग्जाम में निश्चित रूप से प्रश्न पूछा जाता है, इसलिए आप लोग इस क्लास को पूरा ध्यान से देखिए और लास्ट में 25 प्रश्नों का टेस्ट जरूर दीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले दोस्तों संयुक्त राष्ट्र संघ के बारे में देखेंगे। देखिए दोस्तों, विश्व में शांति स्थापित करने के उद्देश्य से 24 अक्टूबर 1945 को संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना की गई थी। यहाँ पर आपको याद रखना है, संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना 24 अक्टूबर 1945 को की गई थी। यहाँ से एग्जाम में प्रश्न पूछा जाता है। संयुक्त राष्ट्र संघ का चार्टर इसका संविधान है। इस चार्टर में दोस्तों 10,000 शब्द, 111 धाराएं तथा 19 अध्याय हैं। याद रखिएगा, 111 धाराएं और 19 अध्याय हैं। और इसकी स्थापना, संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना 24 अक्टूबर 1945 को की गई थी। संयुक्त राष्ट्र संघ का उद्देश्य अंतरराष्ट्रीय शांति एवं सुरक्षा को बनाए रखना है तथा राष्ट्रों के बीच एक दूसरे का सम्मान और मैत्रीपूर्ण संबंध बनाना है। संयुक्त राष्ट्र संघ का मुख्यालय दोस्तों न्यूयॉर्क शहर में स्थित है। यह मैनहट्टन द्वीप में स्थित है। मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है, याद रखिएगा, संयुक्त राष्ट्र संघ का मुख्यालय कहां पर है? न्यूयॉर्क शहर में स्थित है। संयुक्त राष्ट्र संघ की आधिकारिक भाषाएं अंग्रेजी, फ्रेंच, चीनी, अरबी, रूसी एवं स्पेनिश हैं। अंग्रेजी एवं फ्रेंच दोस्तों इसकी कार्यकारी भाषाएं हैं, इसे भी आप लोग याद रखिएगा। संयुक्त राष्ट्र संघ के ध्वज की पृष्ठभूमि हल्की नीली है और उस पर श्वेत रंग से संयुक्त राष्ट्र संघ का प्रतीक बना हुआ है। प्रतीक में दो जैतून की वक्राकार शाखाएं हैं जो ऊपर से खुली हैं और उनके बीच में विश्व का मानचित्र बना हुआ है। देखिए दोस्तों, संयुक्त राष्ट्र संघ के कुल छह अंग हैं। कौन-कौन? महासभा, सुरक्षा परिषद, आर्थिक व सामाजिक परिषद, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय, न्यास परिषद और सचिवालय। यहाँ पर हम सुरक्षा परिषद और अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय के बारे में देखेंगे। पहले यहाँ पर सुरक्षा परिषद के बारे में देखेंगे। यह संयुक्त राष्ट्र संघ का दोस्तों मुख्य अंग माना जाता है सुरक्षा परिषद। इसे दुनिया का पुलिसमैन भी कहा जाता है। एग्जाम में पूछा जाता है दुनिया का पुलिसमैन किसे कहा जाता है, तो सुरक्षा परिषद को। इसमें दोस्तों कुल 15 सदस्य देश होते हैं, जिनमें 5 अस्थायी सदस्य देश होते हैं और 10 अस्थायी सदस्य देश होते हैं। 5 अस्थायी सदस्य अमेरिका, रूस, ब्रिटेन, फ्रांस और चीन है। याद रखिएगा, अमेरिका, रूस, ब्रिटेन, फ्रांस और चीन है, ये अस्थायी सदस्य हैं सुरक्षा परिषद के। नेक्स्ट दोस्तों अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय। यहाँ से एग्जाम में प्रश्न पूछा जाता है, ध्यान से आप लोग देखिए।
अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय की स्थापना हेग, नीदरलैंड में 3 अप्रैल 1946 को की गई थी। इसमें न्यायाधीशों की संख्या 15 रखी गई है। याद रखिएगा, 3 अप्रैल 1946 को अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय की स्थापना की गई थी। कहां पर? हेग, नीदरलैंड में। इनकी नियुक्ति 9 वर्षों के लिए होती है। न्यायाधीशों की नियुक्ति 9 वर्षों के लिए यहाँ पर होती है। प्रत्येक 3 वर्ष बाद 5 न्यायाधीश अवकाश ग्रहण करते हैं। अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय की सरकारी भाषाएं दोस्तों फ्रेंच तथा अंग्रेजी हैं। फ्रेंच तथा अंग्रेजी हैं। नेक्स्ट है दोस्तों हमारा विश्व बैंक। विश्व बैंक के बारे में यहाँ पर हम देखेंगे। सभी पॉइंट आप लोग ध्यान से देखते हुए चलिए। विश्व बैंक की स्थापना दोस्तों 1944 में हुई थी। इसका मुख्यालय वाशिंगटन डीसी में है। इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ध्यान से आप लोग देखते हुए चलिए। वाशिंगटन डीसी में विश्व बैंक का मुख्यालय है। स्थापना 1944 में हुई थी। ठीक है। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष की अगर बात करें दोस्तों, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष की स्थापना 1945 में हुई थी। इसका मुख्यालय वाशिंगटन डीसी में है। इसका मुख्यालय भी वाशिंगटन डीसी में ही है, विश्व बैंक और अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष। ठीक है। और अंतर्राष्ट्रीय विकास अभिकरण, इसका भी मुख्यालय वाशिंगटन डीसी में है। तो यहाँ पर अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष की स्थापना 1945 में हुई थी। अंतर्राष्ट्रीय विकास अभिकरण, अंतर्राष्ट्रीय विकास अभिकरण की स्थापना दोस्तों 1960 में हुई थी। इसका मुख्यालय वाशिंगटन डीसी में है। ठीक है, 1960 में इसकी स्थापना हुई थी। विश्व व्यापार संगठन डब्ल्यूटीओ, विश्व व्यापार संगठन की स्थापना दोस्तों 1 जनवरी उन्नीस सौ पंचानवे में हुई थी। इसका मुख्यालय जिनेवा स्विट्जरलैंड में है। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। विश्व व्यापार संगठन का मुख्यालय जिनेवा स्विट्जरलैंड में है। स्थापना 1 जनवरी उन्नीस सौ पंचानवे में हुई थी। ध्यान से देखते हुए चलिए, इसे संबंधित प्रश्न आगे देखने को मिलेगा। संयुक्त राष्ट्र अंतर्राष्ट्रीय बाल आपातकालीन कोष यूनिसेफ, इसकी स्थापना 1946 में हुई थी। इसका मुख्यालय न्यूयॉर्क में है। यूनिसेफ का मुख्यालय कहां पर है? न्यूयॉर्क में है। स्थापना 1946 में हुई थी। संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम यूएनडीपी, यूएनडीपी की स्थापना दोस्तों 22 नवंबर 1965 को हुई थी। इसका मुख्यालय न्यूयॉर्क में है। यूएनडीपी का मुख्यालय न्यूयॉर्क में है। स्थापना 1965 में हुई थी। संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम यूएनईपी, इसकी स्थापना 1972 को हुई थी और इसका मुख्यालय नैरोबी कीनिया में स्थित है। याद रखिएगा, संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम का मुख्यालय नैरोबी कीनिया में स्थित है। अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन आईएलओ, अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन की स्थापना 1919 में हुई थी और इसका मुख्यालय जिनेवा स्विट्जरलैंड में स्थित है। अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन का मुख्यालय जिनेवा में स्थित है। संयुक्त राष्ट्र शैक्षिक, वैज्ञानिक तथा सांस्कृतिक संगठन यूनेस्को, इसकी स्थापना 1946 में हुई थी और इसका मुख्यालय पेरिस फ्रांस में स्थित है। याद रखिएगा, यूनेस्को का मुख्यालय पेरिस फ्रांस में स्थित है।
नेक्स्ट है विश्व स्वास्थ्य संगठन WHO। विश्व स्वास्थ्य संगठन की स्थापना 7 अप्रैल 1948 को हुई थी। इसका मुख्यालय जेनेवा स्विट्जरलैंड में स्थित है। मोस्ट इंपोर्टेंट है, याद रखिएगा, 7 अप्रैल 1948 को विश्व स्वास्थ्य संगठन की स्थापना की गई थी। इसका मुख्यालय जेनेवा स्विट्जरलैंड में स्थित है। अंतरराष्ट्रीय परमाणु ऊर्जा एजेंसी, इसकी स्थापना दोस्तों उन्नीस सौ सत्तावन में हुई थी और इसका मुख्यालय वियना ऑस्ट्रिया में है। अंतरराष्ट्रीय परमाणु ऊर्जा एजेंसी का मुख्यालय वियना ऑस्ट्रिया में है। नेक्स्ट है दोस्तों संयुक्त राष्ट्र संघ का खाद्य और कृषि संगठन F A O। F A O की स्थापना उन्नीस सौ तिरालीस में हुई थी और इसका मुख्यालय रोम इटली में है। नेक्स्ट है दोस्तों विश्व बौद्धिक संपदा संगठन, इसकी स्थापना 1970 में हुई थी और इसका मुख्यालय जेनेवा स्विट्जरलैंड में है। ठीक है, नेक्स्ट है विश्व मौसम विज्ञान संगठन, इसकी स्थापना उन्नीस सौ इक्यावन में हुई थी और इसका मुख्यालय जेनेवा स्विट्जरलैंड में है। नेक्स्ट है दोस्तों आसियान, दक्षिण पूर्व एशियाई देशों का संगठन। आसियान की स्थापना उन्नीस सौ सड़सठ में हुई थी और इसका मुख्यालय जकार्ता इंडोनेशिया में है। इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा, आसियान का मुख्यालय जकार्ता इंडोनेशिया में है और आसियान की स्थापना उन्नीस सौ सड़सठ में हुई थी। दक्षेस, दक्षिण एशियाई क्षेत्रीय सहयोग संगठन सार्क, दक्षेस की स्थापना दोस्तों उन्नीस सौ पचासी में हुई थी। इसके सदस्य देश भारत, पाकिस्तान, नेपाल, श्रीलंका, मालदीव, बांग्लादेश, भूटान, अफगानिस्तान है। इसका मुख्यालय काठमांडू में है, इसे आप लोग याद रखिएगा। नेक्स्ट है इंटरनेशनल रेड क्रॉस, इसकी स्थापना अठारह में हुई थी। इसका मुख्यालय जेनेवा स्विट्जरलैंड में है। नेक्स्ट है एशियाई विकास बैंक, इंपॉर्टेंट है, ध्यान से देखिए, एशियाई विकास बैंक की स्थापना उन्नीस में हुई थी। इसका मुख्यालय मनीला फिलीपींस में है। एशियाई विकास बैंक का मुख्यालय मनीला फिलीपींस में है। नेक्स्ट है दोस्तों इंटरपोल, इंटरपोल की स्थापना 1923 में हुई थी। इसका मुख्यालय लियोन फ्रांस में है। याद रखिएगा इंटरपोल का मुख्यालय लियोन फ्रांस में है। नेक्स्ट है दोस्तों NATO, the North Atlantic Treaty Organization NATO, Uttar Atlantic गठबंधन की स्थापना 4 अप्रैल उन्नीस सौ उनचास को हुई थी। इसका मुख्यालय ब्रुसेल्स बेल्जियम में है। याद रखिएगा नाटो का मुख्यालय ब्रुसेल्स बेल्जियम में है। यहाँ पर दोस्तों हम इसरो के बारे में देखेंगे, आप लोग ध्यान से देखिए। भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन या दोस्तों भारत का राष्ट्रीय अंतरिक्ष संस्थान है जिसका मुख्यालय कर्नाटक राज्य के बेंगलोर में है। इसरो का मुख्यालय कर्नाटक राज्य के बेंगलोर में है। इसरो की स्थापना 15 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर को की गई थी। इस संस्थान का मुख्य कार्य दोस्तों भारत के लिए अंतरिक्ष संबंधी तकनीक उपलब्ध करवाना व उपग्रहों, प्रमोचक यानों, साउंडिंग रॉकेटों व भू प्रणालियों का विकास करना शामिल है।
नेक्स्ट है दोस्तों, राष्ट्रीय कृषि और ग्रामीण विकास बैंक नाबार्ड। नाबार्ड के बारे में आप लोग ध्यान से देखिए, 12 जुलाई उन्नीस सौ बयासी को इसकी स्थापना की गई थी। इसका मुख्यालय दोस्तों मुंबई महाराष्ट्र में है। यह मुंबई महाराष्ट्र में अवस्थित भारत का शीर्ष बैंक है। इसे कृषि ऋण से जुड़े क्षेत्रों में योजना और परिचालन के नीतिगत मामलों में तथा भारत के ग्रामीण अंचल की अन्य आर्थिक गतिविधियों के लिए मान्यता प्रदान की गई है। नेक्स्ट है दोस्तों, रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन डीआरडीओ। यह भारत सरकार के रक्षा मंत्रालय के प्रशासनिक नियंत्रण के अधीन कार्य करता है। डीआरडीओ की स्थापना दोस्तों उन्नीस सौ अट्ठावन में रक्षा विज्ञान संगठन के साथ भारतीय सेना तकनीकी विकास प्रतिष्ठान तथा तकनीकी विकास और उत्पादन निदेशालय के संयोजन के बाद की गई थी। इसका मुख्यालय नई दिल्ली में है, इसे भी आप लोग याद रखिएगा। नेक्स्ट है दोस्तों, नीति आयोग, राष्ट्रीय भारत परिवर्तन संस्थान। भारत सरकार द्वारा गठित यह एक नया संस्थान है जिसे योजना आयोग के स्थान पर बनाया गया है। 1 जनवरी 2015 को इसका गठन किया गया था और इसका मुख्यालय नई दिल्ली में है। यह संस्थान दोस्तों सरकार के थिंक टैंक के रूप में कार्य करता है। याद रखिएगा, 1 जनवरी 2015 को नीति आयोग का गठन किया गया था। नेक्स्ट है भारतीय रिजर्व बैंक आरबीआई। यह दोस्तों भारत का केंद्रीय बैंक है। यह भारत के सभी बैंकों का संचालक है। रिजर्व बैंक भारत की अर्थव्यवस्था को नियंत्रित करता है। इसकी स्थापना दोस्तों 1 अप्रैल 1935 को की गई थी और इसका मुख्यालय मुंबई महाराष्ट्र में है। याद रखिएगा, आरबीआई की स्थापना 1 अप्रैल 1935 को की गई थी। अब यहाँ से दोस्तों टॉप 25 मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्नों को देखेंगे। आप लोग सभी प्रश्न ध्यान से देखिए और सभी प्रश्नों का उत्तर बताने का प्रयास करिए। पहला प्रश्न है, अंतरराष्ट्रीय न्यायालय का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? आप लोग कमेंट करके जल्दी से बताइए। ऑप्शन है Geneva, Paris, the Hague, Rome. तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर है द हेग. सी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। अंतरराष्ट्रीय न्यायालय का मुख्यालय द हेग में है। यहाँ पर आपका सी ऑप्शन राइट हो जाएगा। दूसरा प्रश्न है दोस्तों, अंतरराष्ट्रीय परमाणु ऊर्जा एजेंसी का मुख्यालय कहाँ पर है? ऑप्शन है जिनेवा में, पेरिस में, वियना में, बर्लिन में। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा वियना में। सी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। अंतरराष्ट्रीय परमाणु ऊर्जा एजेंसी का मुख्यालय वियना में है। नेक्स्ट है दोस्तों, संयुक्त राष्ट्र का मुख्यालय स्थित है कहाँ पर स्थित है? जिनेवा में, पेरिस में, न्यूयॉर्क में, वाशिंगटन डीसी में। आप लोग जल्दी से कमेंट करके बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है। देखिए दोस्तों, संयुक्त राष्ट्र संघ का मुख्यालय न्यूयॉर्क में है। कहाँ पर है? न्यूयॉर्क में है। यहाँ पर आपका सी ऑप्शन राइट हो जाएगा।
संयुक्त राष्ट्र संघ की सरकारी भाषाएं हैं। ऑप्शन है अंग्रेजी, फ्रेंच, चीनी, रूसी, अरबी और स्पेनिश। अंग्रेजी और फ्रेंच, अंग्रेजी, चीनी, फ्रेंच और रूसी, अंग्रेजी, हिंदी, चीनी और रूसी। आप लोग बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है। देखिए दोस्तों, संयुक्त राष्ट्र संघ की सरकारी भाषाएं अंग्रेजी, फ्रेंच, चीनी, रूसी, अरबी और स्पेनिश है। यहाँ पर आपका ए ऑप्शन राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है, विश्व बैंक का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? ऑप्शन है New York, Washington DC, Geneva, Nairobi. तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर है वाशिंगटन डीसी। विश्व बैंक का मुख्यालय वाशिंगटन डीसी में है। यहाँ पर आपका बी ऑप्शन राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है, विश्व बैंक की स्थापना कब हुई थी? ऑप्शन है दोस्तों 1940, 1941, 1944, 1947। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर है दोस्तों 1944। सी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। विश्व बैंक की स्थापना 1944 में हुई थी। सी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना कब हुई थी? ऑप्शन है 24 अक्टूबर 1945, 26 जनवरी 1950, 24 नवंबर 1940, 24 जनवरी 1947। आप लोग बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है। देखिए दोस्तों, संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना 24 अक्टूबर 1945 को हुई थी। 24 अक्टूबर 1945 को संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना हुई थी। यहाँ पर आपका ए ऑप्शन राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है, अंतरराष्ट्रीय मुद्रा कोष की स्थापना कब हुई थी? अंतरराष्ट्रीय मुद्रा कोष की स्थापना कब हुई थी? 1943, 1945, 1950, 1942। देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर है 1945। बी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। अंतरराष्ट्रीय मुद्रा कोष की स्थापना 1945 में हुई थी। यहाँ पर आपका बी ऑप्शन राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है, विश्व व्यापार संगठन की स्थापना कब हुई थी? ऑप्शन है 1 जनवरी उन्नीस सौ पंचानवे, एक फरवरी उन्नीस सौ चौरानवे, दो जनवरी उन्नीस सौ तिरानवे, दो फरवरी उन्नीस सौ चौरानवे। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर है 1 जनवरी उन्नीस सौ पंचानवे। विश्व व्यापार संगठन की स्थापना 1 जनवरी उन्नीस सौ पंचानवे को हुई थी। यहाँ पर आपका ए ऑप्शन राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है, अंतरराष्ट्रीय श्रम संगठन का मुख्यालय स्थित है। ऑप्शन है पेरिस, वियना, जिनेवा, रोम। देखिए दोस्तों, अंतरराष्ट्रीय श्रम संगठन का मुख्यालय जिनेवा में स्थित है। यहाँ पर आपका सी ऑप्शन राइट हो जाएगा। विश्व स्वास्थ्य संगठन की स्थापना कब हुई थी? ऑप्शन है 7 अप्रैल 1950, 7 अप्रैल 1948, 6 मार्च 1945, 6 मार्च 1946। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर है 7 अप्रैल 1948। विश्व स्वास्थ्य संगठन की स्थापना 7 अप्रैल 1948 को हुई थी। इसे आप लोग याद रखिएगा। यहाँ पर आपका बी ऑप्शन राइट हो जाएगा। विश्व स्वास्थ्य संगठन का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? ऑप्शन है वियना, रोम, पेरिस, जिनेवा। देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर है जिनेवा। डी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। विश्व स्वास्थ्य संगठन का मुख्यालय जिनेवा में स्थित है। यहाँ पर आपका डी ऑप्शन राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है, संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? ऑप्शन है न्यूयॉर्क, रोम, पेरिस, जिनेवा।
तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर है न्यूयॉर्क। ए ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम का मुख्यालय न्यूयॉर्क में स्थित है। यहाँ पर आपका ए ऑप्शन राइट हो जाएगा। आसियान का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? ऑप्शन है काठमांडू, जकार्ता, लंदन, लियोन। आप लोग बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है? देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर है जकार्ता। बी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। आसियान का मुख्यालय जकार्ता में स्थित है। यहाँ पर आपका बी ऑप्शन राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है, एशियाई विकास बैंक की स्थापना कब हुई थी? ऑप्शन है 1964, 1963, 1967, 1960। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर है उन्नीस सौ सड़सठ। एशियाई विकास बैंक की स्थापना उन्नीस सौ सड़सठ में हुई थी। यहाँ पर आपका सी ऑप्शन राइट हो जाएगा। एशियाई विकास बैंक का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? ऑप्शन है जिनेवा, लंदन, मनीला, रोम। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर है मनीला। सी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। एशियाई विकास बैंक का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? मनीला में स्थित है। यहाँ पर आपका सी ऑप्शन राइट हो जाएगा। इंटरपोल की स्थापना कब हुई थी? ऑप्शन है 1920, 1923, 1930, 1925। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर है 1923। बी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। इंटरपोल की स्थापना 1923 में हुई थी। यहाँ पर आपका बी ऑप्शन राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है दोस्तों, दक्षिण एशियाई क्षेत्रीय सहयोग संगठन की स्थापना कब हुई थी? ऑप्शन है 1980, 1985, 1970, 1975। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर है 1985। बी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। दक्षिण एशियाई क्षेत्रीय सहयोग संगठन की स्थापना 1985 में हुई थी। यहाँ पर आपका बी ऑप्शन राइट हो जाएगा। दक्षेस का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? ऑप्शन है काठमांडू, जकार्ता, बैंकॉक, लियोन। आप लोग बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है? देखिए दोस्तों, दक्षेस का मुख्यालय काठमांडू में स्थित है। यहाँ पर आपका ए ऑप्शन राइट हो जाएगा, काठमांडू। इंटरपोल का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? ऑप्शन है बैंकॉक, मनीला, लियोन, लंदन। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर है लियोन। सी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। इंटरपोल का मुख्यालय लियोन में स्थित है। यहाँ पर आपका सी ऑप्शन राइट हो जाएगा। आरबीआई की स्थापना कब की गई थी? ऑप्शन है 1940, 1932, 1935, 1941। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर है 1935। 1 अप्रैल 1935 को आरबीआई की स्थापना की गई थी। यहाँ पर आपका सी ऑप्शन राइट हो जाएगा। नीति आयोग का गठन कब किया गया था? ऑप्शन है 1 जनवरी 2015, 1 अगस्त 2016, 1 फरवरी 2014, 1 मार्च 2017। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर है 1 जनवरी 2015। नीति आयोग का गठन कब किया गया था? 1 जनवरी 2015 को नीति आयोग का गठन किया गया था। यहाँ पर आपका ए ऑप्शन राइट हो जाएगा।
राष्ट्रीय कृषि और ग्रामीण विकास बैंक नाबार्ड की स्थापना कब हुई थी? ऑप्शन है उन्नीस सौ चौरासी, उन्नीस सौ बयासी, उन्नीस सौ पचासी, उन्नीस सौ तिरासी। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर है उन्नीस सौ बयासी। बी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। राष्ट्रीय कृषि और ग्रामीण विकास बैंक नाबार्ड की स्थापना उन्नीस सौ बयासी में हुई थी। यहाँ पर आपका बी ऑप्शन राइट हो जाएगा। नाटो का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? ऑप्शन है ब्रुसेल्स, रोम, लियोन, मनीला। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर है ब्रुसेल्स। यहाँ पर आपका ए ऑप्शन राइट हो जाएगा। नाटो का मुख्यालय ब्रुसेल्स में स्थित है। यहाँ पर आपका ए ऑप्शन राइट हो जाएगा। यूनेस्को का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? ऑप्शन है पेरिस, रोम, मनीला, बैंकॉक। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर है पेरिस। ए ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। यूनेस्को का मुख्यालय पेरिस फ्रांस में है। यहाँ पर आपका ए ऑप्शन राइट हो जाएगा। तो ठीक है दोस्तों, आज की यह क्लास अब यहीं पर समाप्त होती है। ये सभी प्रश्न आपके एग्जाम के लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट हैं। यहाँ से यूपी पुलिस एग्जाम में निश्चित रूप से प्रश्न पूछा जाएगा। उम्मीद है यह क्लास आपको अच्छा लगा है। अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, दोस्तों से शेयर करिए और कमेंट में लिखकर जरूर बताइए।